Hello everyone and welcome back to the channel T H classes. So आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हमारी TMA की सीरीज़ का एक और नया TMA. ये है आपका physical education and योग 373 इसका कोड है। ये TMA आपका फुल्ली SOLVED TMA मैं आपको दिखाने वाली हूँ। फर्स्ट से लेकर सिक्स्थ क्वेश्चन तक पूरे सारे बिल्कुल SOLVED क्वेश्चंस हैं आपके लिए और इसके अलावा ये बिल्कुल फ्री है, तो ये बहुत अमेजिंग बात है, है ना। तो चलिए हमारे इस TMA को स्टार्ट करते हैं। जिन जिनको नहीं पता, TMA की हमारे चैनल पर चल रही है सीरीज़, जिसमें हम आपको सभी SOLVED प्रैक्टिकल्स प्रोवाइड करवा रहे हैं, उसके साथ साथ TMA, सॉरी, ठीक है, TMA प्रोवाइड करवा रहे हैं। और थर्टी फर्स्ट जैन यानी कि इकतीस जनवरी आपकी लास्ट डेट है TMA को सबमिट करवाने की, तो उससे पहले प्लीज़ आप अपने TMAs को जमा करवा दीजिए। TMA जो है वो बेसिकली आपके असाइनमेंट्स होते हैं, इसमें आपके छः क्वेश्चंस दिए जाते हैं और इन छः क्वेश्चंस का आपको आंसर करना होता है और यहाँ पर आपको ये बिल्कुल फ्री में मिल रहे हैं। और ये जो क्वेश्चंस हैं ये आपको प्रैक्टिकल पेजेस पर लिखने होंगे। जिस तरीके का पेज मैंने इस्तेमाल किया है वैसा ही आपको पेज, इसीलिए मैं आपके लिए हैंड रिटन TMA इस बार लेकर आई हूँ ताकि आपको ये पता चले कि किस तरीके से आपको लिखना है क्वेश्चन को और किस तरीके से आंसर करना है। इस तरीके से आप ऊपर जो है स्केच पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे मैंने किया हुआ है, ठीक है। और बाकी आप ब्लैक और ब्लू पेन का इस्तेमाल करिएगा। यहाँ पर दिख नहीं रहा है, स्कैन हो गई है इसलिए आपको सारा ब्लैक लग रहा होगा, लेकिन क्वेश्चन ब्लैक से है और आंसर ब्लू पेन से है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं without wasting any time. First question है आपका 40 से 60 शब्दों में, 2 नंबर का क्वेश्चन है। ए पार्ट मैंने यहाँ पर चूज़ किया है। क्वेश्चन में पूछा था list the major contributions of yoga in maintaining general wellbeing of people, यानी कि जो, जो योगा होता है उसके क्या मेजर कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं लोगों की डे टू डे लाइफ में, लोगों के जो लाइफ है उसको मेंटेन करने में, ठीक है। तो इसका आंसर देख लीजिए, आंसर ये रहा, first point and second point, तो दोनों पॉइंट्स आपको लिखने हैं, ठीक है। मैं धीरे धीरे स्क्रॉल डाउन करूंगी सो that आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर वीडियो को पॉज करके आप जो है TMA को अपने बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपसे पूछा है, ये भी आपका 2 नंबर का है, इसमें आपसे बोला है कि आपको फिजिकल और साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर का जो डिफ्रेंशिएशन है, डिफ्रेंशिएट करना है इन दोनों के बीच, ठीक है। ए पार्ट है ये, आंसर ये रहा। आपको इसी तरीके से टेबल फॉर्म में बनाएंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, बहुत अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा आपके टीचर के ऊपर और अच्छे मार्क्स आपको मिलेंगे। हम काफ़ी सालों से TMA प्रोवाइड करवा रहे हैं तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। पेन कॉपी लीजिए और बनाना स्टार्ट कर दीजिए, अच्छे मार्क्स की गारंटी हमारी है, ठीक है। उसके बाद आपका थर्ड क्वेश्चन, थोड़ा सा ब्लरी है लेकिन आप थोड़ा एडजस्ट करिएगा। 40 टू 60 वर्ड्स में है, दो नंबर का क्वेश्चन है। बी पार्ट चूज किया है, elaborate in brief about the major impact of yogic आस, yogic asanas on our day to day life, यानी कि जो योगिक आसन होते हैं उनका हमारी डे टू डे लाइफ में क्या इम्पैक्ट होता है, मेजर इम्पैक्ट क्या है उसका। तो आंसर देख लीजिए इसका, आंसर ये रहा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फोर्थ क्वेश्चन आपका सौ से डेढ़ सौ शब्दों में है और ये आपका फोर मार्क्स का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन के मार्क्स बढ़े हैं, इट मीन्स क्वेश्चन की लेंथ भी हमें बढ़ानी पड़ेगी आंसर में। तो ए पार्ट यहाँ पर मैंने चूज़ किया है, list the qualities which will be required for a physical education teacher according to your experience, यानी कि आपके एक्सपीरियंस के अनुसार एक physical education टीचर में क्या-क्या स्किल्स या क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, ठीक है। तो आंसर देख लीजिए इसका, फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट, इस तरीके से मैंने पॉइंट्स में लिखा है ताकि बहुत अच्छा लगे दिखने में भी और आपको मार्क्स भी अच्छे मिल जाए, ठीक है। तो ये इसी तरीके से आपको सेम एज इट इज़ लिखना है, कोई भी चेंजेस मत करिएगा TMA बनाते वक्त, बिल्कुल सेम एज इट इज़ आपको उतारना है। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट अपडेट या फिर एक इंपॉर्टेंट नोट मैं यहाँ पर दे देती हूँ कि आपको अगर इस TMA का pdf चाहिए, मतलब जिस तरीके से मैंने हैंड रिटन बनाया हुआ है आपके लिए, आपको अगर इसका pdf चाहिए तो आप हमारे telegram group जिसका नाम है TH CLASSES, मैं अगेन रिपीट कर रही हूँ, telegram group जिसका नाम है TH CLASSES, वहाँ पर आप ज्वाइन करिए। ज्वाइन करने के बाद आपको हमें पर्सनली मैसेज करना पड़ेगा, वहाँ पर हम आपको pdf प्रोवाइड करवाते हैं। और ये जो pdf है इसको आप डायरेक्टली अपने डैशबोर्ड पर अपलोड कर सकते हैं, यानी कि आपको बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, सीधा हमसे परचेज़ कीजिए और आप अपने डैशबोर्ड पर अपलोड कर दीजिए। आ, तो मैंने परचेज़ वर्ड कहा है, इट मीन्स ये pdf जो है ये पेड है, यानी आपको छोटा सा मिनिमल चार्ज पे करना पड़ेगा और आपको ये pdf हम दे देंगे, ठीक है। तो जिन भी बच्चों को pdf चाहिए वो हमसे telegram group पर ज्वाइन होकर आ, ले सकते हैं। उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन है, सौ से डेढ़ सौ शब्दों में चार नंबर का अगेन ये क्वेश्चन है, बी पार्ट मैंने चूज़ किया है, list the key principle of obtaining good health, यानी कि गुड हेल्थ को ऑब्टेन करने के लिए क्या-क्या की प्रिंसिपल्स हो सकते हैं या क्या की प्रिंसिपल हैं। तो इसका आंसर देख लीजिए, first point, second point, third point, fourth point. तो इसी तरीके से सारे पॉइंट्स आपको लिखने हैं, ठीक है। और मैंने इसमें यहाँ पर ये सारे पॉइंट्स आपके लिखे हैं, ठीक है। और यहाँ तक आपका फिफ्थ क्वेश्चन जो है एंड हो रहा है। उसके बाद आपका छठा क्वेश्चन स्टार्ट होता है जो कि प्रोजेक्ट बेस्ड क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन का आंसर आपको मुश्किल से मिलता है। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपको ये क्वेश्चन का आंसर भी आसानी से हम प्रोवाइड करवा देते हैं। ए पार्ट यहाँ पर मैंने चूज़ किया है, write the name of twelve poses of Surya Namaskar with their one benefit in the table. यानी कि एक टेबल हमें दी हुई है, इसमें हमें सूर्य नमस्कार के हर एक पोज का जो है वर्णन करते हुए उसका एक बेनिफिट भी बताना है साथ में, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपको टेबल बनानी है सेम एज इट इज़. उम्मीद करती हूँ आपको TMA पसंद आ रहे हैं और आपने साथ साथ वीडियो को लाइक कर दिया है मेरी इस मेहनत के लिए, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। आप लोग भूल जाते हैं वीडियो देखते देखते, इसी में खो जाते हैं वीडियो में ही। तो आंसर देख लीजिए इसका, यहाँ से स्टार्ट है, ठीक है, टेबल से। उसके बाद नीचे ये टेबल कंटिन्यू हो रही है और ये पूरी की पूरी टेबल आपको एज इट इज़ बनानी है और पूरे के पूरे ट्वेल्व जो आसन हैं यहाँ पर मैंने सारे लिख दिए हैं। यहाँ पर आपका TMA हो जाता है कंप्लीट। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। शेयर उन दोस्तों के साथ करिए जिन्होंने अभी तक TMA नहीं बनाए हैं और वो चाहते हैं कि उन्हें जल्दी से जल्दी TMA उनके बन जाए और इकतीस तारीख से पहले वो जमा करवा दे, तो उनके साथ भी शेयर करिए, उनका भी भला करिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, बहुत मेन है, आप सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल टी एच CLASSES को। इससे आपको क्या होगा, इससे बहुत बेनिफिट है आपको, एन एस से रिलेटेड सारा जो अमेजिंग अमेजिंग कंटेंट है वो आपको इस एक प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगा और आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। सो, उम्मीद करती हूँ आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे एंड येस, कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिए। कमेंट जैसे ही आप करते हैं तो हमारी जो मोटिवेशन है वो बढ़ता है और हम आपके लिए और अच्छी वीडियो लाने की कोशिश करते हैं। Thanks for watching.